हालो गाईज टेकनिकल आइंड यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो पर मैं आपको एक पोटेबल नेक फैन बना का दिखाऊंगा और इस फैन को आप गले पे पहन कर मस्ट ठंडी-ठंडी हवा का मज़ा ले सकते हैं और यह एक रिचार्जब इसे आप चार्ज करके कहीं पर भी ले जा सकते हो और इसका जो डिजाइन है काफी मस्त होने वाला है आप भी इसे आसानी से घर पर ही बना सकते हो तो इस वीडियो का इन तक ज़रूर देखना और अच्छा लगए तेस वीडियो को लाइक कर देना तो फिर चलिए फड़ा रिंग कटिंग कर लेना है और इसे सेंट पेफर से खिसकर अच्छे से फिनिसिंग कर लेना है अब गाईस सेम इसी के जैसा और एक रिंग आपको बना लेना है इसके बाद गाईस आपको दो पीवीजी सीट के छोटे छोटे पीस लेना है अब इन दोनों रिंग को इस पीस सीट से कुछ छोटे-छोटे Stick cutting कर लिया हूँ तो इन सभी Stick को कुछ इस तरीके से एक एक करके चिपका कर एक जाली टैप का इसका डिजाइन बनाने वाले हैं तो चलिए सभी को मैं चिपका लेता हूँ अच्छे से यहाँ पर गईश सबी स्टीक को बिल्कुल अराम अराम से आपको सीधा सीधा करके चिपकाना पड़ेगा तभी यह देखने में अच्छा लगेगा तो यहाँ पर देख सकते हैं सबी स्टीक को मैं बढ़िया से चिपका दिया हूँ अब गाईस इसके इस साइट पर भी हमें कवर करना यह भी हमें इस तरीके का PVC सीट का राउन पीस कटिंग कर लेना है और उसके बद इस टीक को इस तरीके से एक करके चिपकाना पड़ेगा इस राउन पीस के उपर यहाँ पर सभी स्टीक का जो डिस्टेंस है वो आपको बराबर रखकर चिपकाना पड़ेगा तभी यह करके कटिंग कर लेना है और उसके बाद इसके अंदर फिट करके बढ़िया से सभी स्टीक को एक एक करके सूपर गलू से चिपका देना होगा तो चलिए सभी स्टीक को मैं सूपर गलू लगाकर अच्छे से मैं चिपका देता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर देख सकते हैं से मैं छोटा सा एक पीस कटिंग कर लिया हूँ और उसके एक साइट पर PVC सीट लगा कर कवर कर दिया हूँ अब इसके साइट साइट पर हमें ब्लेड लगा कर इसे प्रोपिलर टाइप का बनाना पड़ेगा तो यहाँ पर मैं कागस के ऊपर इस तरीके का एक ब्लेड का डिज जो है कटिंग हो चुका है और इस तरीके से आपको टोटल तीन ब्लेड कटिंग कर लेना है अब इन तीनों ब्लेड को हमें इस पीस के साइट साइट पर इस तरीके से टेपर करके हलका सा चिपका देना होगा सभी ब्लेड को जो है आपको बराबर मेजरमेंट करके चिपका है इसकेपाद गयाईस इस प्रॉपेलर को यहां पर मैं color कर दूँँगा ताकर देखने में अच्छा लगे तो यहां पर स्प्रेइन के मदद से बढ़िया से color कर दिया हूँ देख सकते हैं काफी बढ़िया देखने में ये चिपका देना होगा आपको इस motor को बिल्कुल center करके चिपकाना होगा नहीं तो propeller जो है side पर touch हो सकता है गोमने के time इसके बद गाईज इस motor का wire यहां से निकालने के लिए हमें एक hole करना पड़ेगा तो यहां पर मैं hole कर लिया हूँ देख सकते हैं आप अब इस motor पर दो wire solding कर दे रहा हूँ और positive पर red color का wire और उसके बाद इन दोनों wire को हमें hole से बाहर निकाल लेना है कुछ इस तरीके से अब guys इसके पीछे side पर भी हमें जाली से cover करना पड़ेगा तो उसके लिए यहां पर मैं फिर से एक एक करके stick को यहां पर चिपका कर जाली बनाऊंगा तो चलि में से आपको चोटे-चोटे size के दो piece cutting कर लेना है कुछ इस type का अब इन दोनों pipe को हमें दोनों fan के साथ fit करना पड़ेगा इस तरीके से तो सबसे पहले एक fan के साथ एक pipe को fit कर देता हूं motor का जो यह wire है इस pipe का अंदर से इस तरीके से डाल देना है इस wire को भी इस pipe का अंदर भी आपको भर देना है बढ़िया से और उसके बाद इस pipe को आपको इस fan के साथ इस तरीके से attach करके चिपका देना है गाइस यह hot glue से उतना मजबूती के साथ नहीं चिपका है तो उसके लिए यहाँ पर मैं इस joint पे एक wire को इस तरीके से लगा देता हूं और उसके बाद guys इ मैं एक half round वाला piece cutting कर लिया हूं PVC seat से इसके बाद guys यह एक पतला वाला PVC seat ले लिया हूं और इस round piece के साथ मैं इस तरीके से चिपका देता हूं तो हमें यहाँ पर मतलब एक box type का बनाना पड़ेगा तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से मैं अपने हिसाब से box बना लिया हूं और से finishing कर लिया हूं और यह जो piece है इसका उपर वाला धकन है तो इसे हम बाद में लगाएंगे अब guys इस box के साथ इन दोनों fan को दोनों side पर इस तरीके से fit करना पड़ेगा तो उसके लिए hole करना पड़ेगा दोनों side पर तो फटा part मैं deal machine से hole कर लेता हूं यहाँ पर तो राइब को आपको ले जाकर इस box के जो hole है उस पर आपको इस तरीके से fit कर देना होगा और सही उसी तरीके से दूसरे side का fan को भी हमें लगा देना है तो यह जी आइक locations कर के बाध इस joint पर आपको super glue डाल कर और मजबूत कर देना है ताकि यह बाद में खुलना जाए तो यहाँ पर काफी मजबूत हो चुका है अब इन दोनों fan को power देने के लिए हमें यहाँ पर battery लगाना पड़ेगा तो यहाँ पर आपको एक lithium-ion battery ले लेना है और यह 3.7 volt का battery है फुल चार्ज होने पर 4.2 volt output देता है और इस बैटरी को चार्ज करने के लिए यहाँ पर मैं एक TP4056 charging module ले लिया हूँ और इसका जो यह charging socket है इसे मैं यहाँ से निकाल कर सीधा करके लगा कर सोल्डिंग कर दिया हूँ ताकि इस box के अंदर इसे अच्छे से fit कर सके इसके बाद इन दोनों fan का speed को कम ज़्यादा करने के लिए इस तरीके का आपको एक regulator ले ले लेना है और इन सभी parts को आप आसानी से किसी भी electronic shop से purchase कर सकते हो यहाँ पर गैस यह जो regulator और यह charging module है इन दोनों को हमें इस box के अंदर fit करना होगा तो उसके लिए हमें यहाँ पर जो एक group cutting करन अब इस charging module को भी यहाँ पर fit कर देते हैं थोड़ा सा hot glue लगा लेते हैं charging module के उपर और उसके बद गाईस यह charging socket का जो group cutting किया है उसके बराबर आपको इस charging module को रखकर चिपका देना है अब यहाँ पर यह जो छोटा सा एक खोल है यहाँ से हमें LED indicator का light दिखेगा और यहाँ बैटरी पर दो वायर जोड दिया हूँ इन दोनों वायर को charging module के battery input प्र-solidic कर देना है इसके बाद आपको एक छोटा सा वायर लेना है और charging module का positive output पर शोल्डिंग कर देना है अब इन दोनों वायर में से realize color के wire को regulator के एक point पर solding कर देना है दुसरे point पर एक चोटा सा rate color के wire को solding कर देना है इसक και बद guys इस battery को हमें इस box के अंदर अच्छे से इअ独 करना होगा और यहाँ पर यह जो दोनों wire है इन दोनों wire को हमें इस दोनों fan के साथ connect करना होगा तो सबसे पहले दोनों motor के wire को एक साथ में parallel करके connection कर देना है दोनों को एक साथ में क्यूंकि दोनों motor को हमें एक साथ में power देना है तो यहाँ पर मैं parallel करके connection कर दिया हूँ अब इन दोनों motor के किसी भी एक joint पर आपको जो है इन दोनों batteries का wire को जोड़ देना है positive को positive पर negative को negative पर इसके बाद guys सभी joint को आपको hot glue लगा कर बिल्कुल चिपका देना होगा ताकि आपस में touch होकर saucer kit ना हो और इसके बाद guys उपर वाले ढकन को आपको बढ़िया से fit करके लगा देना होगा guys आप इस cover को चिपकाने से पहले इस fan को चला कर आप जरूर से check कर ले ना मैं आपको बिल्कुल last में चला कर दिखाऊंगा तो चलिए यहाँ पर इसे chip का दिया हूँ finally यह ready हो चुका है तो चलिए अब इसको मैं charge card cup को दिखाता हूँ तो यहाँ पर मैं एक mobile का charger ले लिया हूँ तो इस charger से मैं इसको charge पर लगा देता हूँ फटा फट से तो इस pin को मैं जैसे यहाँ पर connect किया हूँ देख सकते है red LED जल चुका है तो मतलब charge हो रहा है अभी इसको छोड़ देते हैं कुछ देर तक operator से इसे on off कर सकते हो तो दोनों fan से जो है बिल्कुल बराबर air fake रहा है यहाँ पर कागज आप देख सकते हैं काफी तेजी से यह ऊड़ रहा है तो चलिए आप इसको गले में लटका कर देखते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको लटका लेना है और उसके वाद दिन दोनों fan को आपको चेहरे के तरफ इस तरीके से बेंड कर लेना है और यहाँ पर यह जो दोनों spring pipe है यह आप किसी भी direction पर इसे मोड कर आराम से हवा का मजा ले सकते हैं काफी मस्त हवा दे रहा है आपका चेहरा हमेसा ठंडा ठंडा रहेगा काम करते करते भी आप इसका हवा का मज ले सकते हो और इस तरीके से टेबिल पर भी रखके अराम से हवा खा सकते हो तो गाइस यह fan काफी useful है आपको यह neck fan कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो इस video को like कर दीजिएगा चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को subscribe कर लिजिएगा तो फिर आज के लिए बास इतना ही मिलत है नेक्स्ट वीडियो पर